Hello everyone, myself doctor Pulkit sharma. तो NEET 2024 के लिए उत्तर प्रदेश स्टेट के स्टेट कोटा की काउंसलिंग का ब्रोशर आ चुका है। ब्रोशर में काफ़ी सारी चीज़ें बताई गई हैं, एलिजिबिलिटी के बारे में बताया गया है, डोमिसाइल के बारे में बताया गया है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बारे में बताया गया है और डिफरेंट राउंड की जो काउंसलिंग होगी उसके एलिजिबिलिटी के रूल्स के बारे में बताया गया है। तो कौन कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं आपको फटाफट से बता देता हूँ, ठीक है। तो जैसे कि आप देख सकते हो डोमिसाइल के बारे में इन्होंने बताया है, अगर आपने उत्तर प्रदेश का आपके पास डोमिसाइल है तो आप उत्तर प्रदेश की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हो, या फिर अगर आपने टेंथ और ट्वेल्थ का एग्जाम पास करा है यूपी से तो फिर आपको डोमिसाइल की रिक्वायरमेंट नहीं होगी, ठीक है। डोमिसाइल के बारे में ये चीज़ है। रजिस्ट्रेशन फीस की अगर मैं बात करूं, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड राउंड की जो रजिस्ट्रेशन फीस है वो टू थाउजेंड रुपीज़ है, ठीक है। स्ट्रे वैकेंसी राउंड के लिए वन थाउजेंड है। सिक्योरिटी डिपॉजिट की अगर मैं बात करूं तो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस के लिए थर्टी थाउजेंड है, तीस हज़ार रुपये। अगर मैं प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस की बात करूं तो दो लाख रुपए है, और अगर मैं प्राइवेट डेंटल कॉलेजेस की बात करूं तो एक लाख रुपए है, ठीक है। ये सिक्योरिटी डिपॉजिट आपका हो गया, ठीक है। अगर मैं बात करूं आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका ऑनलाइन कराया जाएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपको ऑनलाइन कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे, आपकी हाई स्कूल की मार्कशीट आपको अपलोड करनी होगी, इंटरमीडिएट की मार्कशीट आपको अपलोड करनी होगी, और आपका कास्ट सर्टिफिकेट है, अगर OBC, SC, ST, EWS, ex army जो भी अगर आप पीएच कैंडिडेट हो तो वो आपको सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा। और domicile certificate इन केस आपके पास में आपने टेंथ ट्वेल्थ उत्तर प्रदेश से पास नहीं करी है तो, अगर आपने करी है तो फिर आपको domicile certificate की ज़रूरत नहीं है। तो आपके डॉक्यूमेंट्स होंगे उनके online verification in nodal centres के द्वारा करे जाएंगे। ये ट्वेंटी नोडल सेंटर्स हैं जिनके द्वारा आपके ऑनलाइन डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन करा जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, आपका ओबीसी सर्टिफिकेट और ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट फर्स्ट अप्रैल 2024 के बाद का होना चाहिए, ठीक है। तो आपको अप्रैल के बाद का आपका होना चाहिए ओबीसी सर्टिफिकेट और ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट, उससे अगर पुराना है तो वो आपका नहीं चलेगा। तो अभी जो आपके पास टाइम बच रहा है, अगर आपका सर्टिफिकेट पुराना है तो आप उसको रिन्यू करा लीजिए, वापस से नया बनवा लीजिए, ठीक है। अब मैं काउंसलिंग प्रोसेस के बारे में बताऊं, अगर काउंसलिंग प्रोसेस किस तरीके से होगी तो इसमें क्लियरली आपको लिखा गया है कि फर्स्ट राउंड में बच्चों के पास फ्री एग्जिट का ऑप्शन अवेलेबल होगा। फर्स्ट राउंड में अगर आपको कोई कॉलेज मिल जाता है, लेट से आपको झांसी का मेडिकल कॉलेज मिल गया उत्तर प्रदेश के थ्रू फर्स्ट राउंड में, तो आप उसको छोड़ सकते हो। छोड़ने से आपको किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं होगा। सिक्योरिटी डिपॉजिट आपकी फोरफिट नहीं होगी, दोबारा से सेकंड राउंड में आपको वापस से सिक्योरिटी डिपॉजिट जमा नहीं करानी पड़ेगी, ठीक है। और आप इस तरीके से सेकंड राउंड में भी पार्टिसिपेट कर सकते हो फर्स्ट राउंड में कॉलेज छोड़ने के बाद। तो इसमें क्लियर लिखा है कि आप अगर फर्स्ट राउंड से फ्री एग्जिट करते हो तो सेकंड और थर्ड राउंड में आप एलिजिबल हो। सेकंड राउंड की काउंसलिंग में कौन कौन पार्टिसिपेट कर सकता है, जिसको फर्स्ट राउंड में कॉलेज ना मिला हो, या फिर फर्स्ट राउंड में कॉलेज मिलने के बाद उसने फ्री एग्जिट कर दिया हो तो वापस से वो सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट कर सकता है। थर्ड राउंड में कौन पार्टिसिपेट कर सकता है, जिसको फर्स्ट और सेकंड राउंड में कॉलेज ना मिला हो, या सेकंड राउंड का मिला हुआ कॉलेज उसने छोड़ दिया हो, फिर उसको फ्रेश रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा थर्ड राउंड में पार्टिसिपेट करने के लिए। स्ट्रे वैकेंसी राउंड में कौन पार्टिसिपेट कर सकता है? स्ट्रे वैकेंसी राउंड में वही लोग एलिजिबल होंगे जिनको किसी भी राउंड में फर्स्ट, सेकंड और थर्ड में यूपी में कॉलेज ना मिला हो, और स्ट्रे वैकेंसी राउंड में वही लोग एलिजिबल होंगे जिनको ऑल इंडिया कोटा की काउंसलिंग में कहीं कॉलेज ना मिला हो। ठीक है, इस तरीके के स्टूडेंट सिर्फ एलिजिबल होंगे यूपी के स्ट्रे वैकेंसी राउंड में। तो अभी काउंसलिंग की आपकी जो डेट्स हैं वो तो नहीं आई है कि डेट्स आपकी डिपेंड करती है आपकी सेंट्रल काउंसलिंग किस तरीके से चलती है। आपकी जो ऑल इंडिया कोटा की काउंसलिंग होगा उसमें एक ब्रोशर आएगा जिसमें आपके दो कॉलम बने होंगे। एक कॉलम में आपके ऑल इंडिया कोटा का शेड्यूल लिखा होगा, दूसरे कॉलम में स्टेट कोटा का शेड्यूल लिखा होगा। उसमें स्टेट्स को कुछ टाइम दिया जाता है स्पेसिफिक, जैसे 10 दिन का टाइम दे दिया, 12 दिन का टाइम दे दिया कि इन 10-12 दिनों के अंदर आपको अपने स्टेट का राउंड वन कंप्लीट करना है, इन 10-12 दिनों के अंदर आपको अपना स्टेट का राउंड टू कंप्लीट करना है। तो एक बार जब ऑल इंडिया कोटा का ब्रोशर आ जाएगा, एक बार शेड्यूल आ जाएगा, तो आपके स्टेट्स के भी शेड्यूल आपके आना शुरू हो जाएंगे। इसके अलावा आपकी काउंसलिंग कुछ दिनों में स्टार्ट हो जाएगी, तो आप personalized counselling कराना चाहते हैं तो इस नंबर पे आप Whatsapp पे मैसेज कर सकते हैं, क्योंकि ये इंडिया का सबसे अफोर्डेबल और इफेक्टिव काउंसलिंग प्रोग्राम है, जिसमें आपकी 1500 फीस है आपकी Whatsapp असिस्टेंस वाले प्लान के लिए, जिसमें आपको कौन कौन सी चीज़ें मिलेंगी मैं आपको फटाफट से बता देता हूँ। इसमें आपको ऑल इंडिया कोटा की प्रेफरेंस लिस्ट, स्टेट कोटा की प्रेफरेंस लिस्ट, बॉन्ड के बारे में पता चलेगा कहाँ कितना बॉन्ड है, कॉलेज की फ़ीस कितनी है, जो भी कॉलेज आपको इंडिया में देखना है उसकी फ़ीस आपको पता लगेगी, NEET पीजी में किस स्टेट्स में कितनी सीटें हैं, आप जिस स्टेट में ले रहे हो उसमें NEET पीजी की कितनी सीट्स हैं, लास्ट ईयर का cut off all India state quota का कैटेगरी वाइज राउंड वाइज आपको पता लगेगा, Whatsapp असिस्टेंस मिलेगी आपको फाइनल राउंड ऑफ काउंसलिंग तक। इसके अलावा आपको डिसीजन मेकिंग में मदद मिलेगी, कहाँ कॉलेज लेना है, फर्स्ट सेकंड थर्ड राउंड में कहाँ लेना है, फ्री एग्जिट करना है, ऑल इंडिया में लेना है, ऑल इंडिया कोटा में बेटर कॉलेज कौन सा रहेगा। प्लान टू आप ज्वाइन करते हो तो प्लान वन वाले फीचर्स मिलेंगे, साथ में आपको मिलेगा कॉलिंग असिस्टेंस। ठीक है, कॉलिंग असिस्टेंस के लिए आपको दूसरा नंबर प्रोवाइड कराया जाएगा। अगर आपको ज्वाइन करना है तो आपको इस नंबर पे Whatsapp पे ही मैसेज करना पड़ेगा, अगर आप प्लान वन या प्लान टू जिसमें भी एनरोल करना चाहते हैं। प्लान टू में आप एनरोल करोगे तो फिर आपको डिफरेंट नंबर प्रोवाइड कराया जाएगा कॉलिंग असिस्टेंस के लिए। तो उत्तर प्रदेश के काउंसलिंग के ब्रोशर में ये सारी डिटेल्स थी। डिफरेंट स्टेट के काउंसलिंग के ब्रोशर जो रिलीज होंगे, शेड्यूल्स आएंगे, डिफरेंट इन्फॉर्मेशन आएंगी, वो आपको मैं Telegram Channel पे भी बता दूंगा। Telegram Channel को आप ज्वाइन कर लीजिए। Telegram Channel का नाम है NEET info. डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक भी डाल रखा है। Thanks for watching the video. मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। बाय।